प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम को पीएम पद की शपथ लेंगे। नरेंद्र मोदी शाम सवा सात बजे राष्ट्रपति भवन में प्रधानमंत्री पद की तीसरी बार शपथ लेने जा रहे हैं। शपथ लेने के साथ ही मोदी पूर्व पीएम पंडित जवाहरलाल नेहरू के प्रधानमंत्री बनने के बासठ साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी कर लेंगे। आपको बता दें कि नेहरू लगातार तीन बार उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ बासठ में विजयी होकर पीएम बने थे। हालांकि नेहरू की सरकार पूर्ण बहुमत की थी, लेकिन मोदी की अगर तीसरी सरकार की बात करें तो मोदी तीसरी पारी की गठबंधन की बुनियाद पर चलेगी। देश में उन्नीस सौ नब्बे के दशक से गठबंधन की राजनीति चल रही है और इस चलन को मोदी के नेतृत्व में बीजेपी ने दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस में पूर्ण रूप से बहुमत हासिल करके तोड़ा था। हालांकि दो हज़ार चौबीस में बीजेपी दो सौ चालीस सीटों पर सिमट गई और सहयोगी दलों की जरूरत पड़ी। सात जून को संसद के सेंट्रल हॉल में मीटिंग में एनडीए नेताओं ने मोदी को अपना नेता चुन लिया। पीएम नरेंद्र मोदी आज शाम को पीएम पद की शपथ लेंगे। आपको बता दें कि शपथ लेने के साथ ही मोदी पूर्व पीएम पंडित जवाहरलाल नेहरू के प्रधानमंत्री बनने के बासठ साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी कर लेंगे। जवाहरलाल नेहरू तीन बार उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ बासठ में विजयी होकर पीएम बने थे। हालांकि उनकी सरकार और एनडीए सरकार की अगर बात की जाए तो उनकी सरकार में एक अंतर था कि उनकी सरकार को पूर्ण रूप से बहुमत प्राप्त हुआ था, लेकिन इस बार दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस के साथ जैसा हुआ ऐसा इस बार नहीं हुआ। एनडीए को इस बार पूर्ण बहुमत मिला है, बल्कि साल दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस की अगर हम बात करें तो उन दो कार्यकाल में बीजेपी को पूरी तरह से बहुमत प्राप्त हुआ था, लेकिन इस बार बीजेपी के साथ साथ प्रमुख घटक दलों को भी जोड़ा जाएगा और तब जाके एनडीए की सरकार बनेगी। आपको बता दें कि लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार पीएम पद की शपथ लेने वाले दूसरे प्रधानमंत्री होंगे, जहां आज के शपथ ग्रहण समारोह के लिए कई विदेशी मेहमानों को न्योता दिया गया है। पीएम नरेंद्र मोदी आज तीसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे। समारोह में शामिल होने के लिए भारत के सात पड़ोसी देशों के लीडर्स को न्योता दिया गया है। इनमें मालदीव के राष्ट्रपति मुइज्जू, बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना, श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे, नेपाल के पीएम प्रचंड, मॉरिशस के पीएम प्रविंद जुगनौथ, भूटान की पीएम शेरिंग तोबगे और सेशल्स के उपराष्ट्रपति अहमद अफीक शामिल हैं। आपको बता दें कि भारत की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी और सागर मिशन के तहत इन देशों को समारोह में बुलाया गया है। इनमें से कई राष्ट्र अध्यक्ष दिल्ली पहले से पहुंच चुके हैं।
बता दें कि पीएम नरेंद्र मोदी आज तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण समारोह राष्ट्रपति भवन में आयोजित होगा। वहीं सुरक्षा को लेकर राष्ट्रीय राजधानी हाई अलर्ट पर है। राष्ट्रपति भवन और उसके आसपास के कंट्रोल एरिया बनाए गए हैं। सुरक्षा में पैरामिलिट्री फोर्स की कंपनियां तैनात हैं। ऊंची इमारतों पर एनएसजी कमांडो, ड्रोन और स्नाइपर्स भी तैनात है। शपथ ग्रहण समारोह में कई विदेशी मेहमान भी शामिल होंगे। विदेशी मेहमानों की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी खुफिया एजेंसियों के कंधों पर रहेगी। हर राष्ट्राध्यक्ष के प्रोटोकॉल के मुताबिक सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात किए गए हैं। राष्ट्रपति भवन के आसपास उन्हीं वाहनों को प्रवेश की अनुमति होगी जिनके पास प्रवेश पास होंगे। दिल्ली को नो फ्लाइंग जोन घोषित किया गया है। ट्रैफिक पुलिस के 1100 जवान तैनात किए गए हैं। वहीं एडवाइजरी भी जारी की गई है।